पाठ आठ, सर्वनाम। दीपेश घर से निकला। दीपेश साइकिल लेकर दीपेश के दोस्त रंजन के घर गया। दीपेश रंजन के साथ स्टेडियम गया। वहां पहुंचकर दीपेश ने दौड़ लगाई। उपरोक्त वाक्यों में दीपेश संज्ञा का बारंबार प्रयोग होने से सुनने और पढ़ने में भी बड़ा अटपटा सा लग रहा है। यदि प्रत्येक वाक्य में संज्ञा के स्थान पर कहीं-कहीं सर्वनाम का प्रयोग किया जाए तो वह अधिक अच्छा और प्रभावशाली लगेगा। अब इन वाक्यों को इस प्रकार लिखा जाए। दीपेश घर से निकला, उसने साइकिल उठाई और अपने दोस्त रंजन के घर गया। फिर वह रंजन के साथ स्टेडियम गया। वहां पहुंचकर उसने दौड़ लगाई। इन वाक्यों में संज्ञा शब्द दीपेश के स्थान पर उसने, अपने, वह और उसने शब्द का प्रयोग हुआ है। इन शब्दों के प्रयोग से भाषा रुचिकर और वाक्य के कथन प्रभावी लग रहे हैं। सर्वनाम। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम का अर्थ सर्वजमा नाम, वह नाम जो सबके लिए है। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम वे शब्द जो बोलने वाले, सुनने वाले तथा किसी और के लिए जिनके बारे में चर्चा हो रही हो प्रयोग किए जाएं, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहा जाता है। जैसे तुम्हें, हम, वह आदि। जैसे हम यह क्रिकेट मैच हार गए, शाबाश, इसी तरह मेहनत करते रहो तो तुम और भी अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हो। पाठ आठ, सर्वनाम। दीपेश घर से निकला। दीपेश साइकिल लेकर दीपेश के दोस्त रंजन के घर गया। दीपेश रंजन के साथ स्टेडियम गया। वहां पहुंचकर दीपेश ने दौड़ लगाई। उपरोक्त वाक्यों में दीपेश संज्ञा का बारंबार प्रयोग होने से सुनने और पढ़ने में भी बड़ा अटपटा सा लग रहा है। यदि प्रत्येक वाक्य में संज्ञा के स्थान पर कहीं-कहीं सर्वनाम का प्रयोग किया जाए तो वह अधिक अच्छा और प्रभावशाली लगेगा।
पुरुषवाचक सर्वनाम को तीन वर्गों में बांटा जा सकता है, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष। उत्तम पुरुष बोलने वाले व लिखने वाले केवल स्वयं के लिए प्रयुक्त करते हैं, जैसे मैं, हम, मेरा, हमारा, मैंने, हमने, मुझसे आदि। मैं खाना खा रहा हूँ। हम क्रिकेट खेलते हैं। मध्यम पुरुष। बोलने वाले द्वारा सुनने वाले व्यक्ति के लिए प्रयुक्त सर्वनाम को मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे तुम, तेरा, तुम्हारा, आप, आपका आदि। अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। बोलने वाले द्वारा किसी तीसरे व्यक्ति के लिए प्रयुक्त सर्वनाम को अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे वह, वे, उन्हें, उनका आदि। विशेष, आप, आपने, मध्यम पुरुष और आदर सूचक अन्य पुरुष के रूप में निजवाचक सर्वनाम में भी आपका प्रयोग किया जाता है। निश्चयवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम के द्वारा किसी पास या दूर की वस्तु या व्यक्ति का निश्चित रूप से बोध होता है, उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे यह, वह। इसे संकेतवाचक सर्वनाम भी कहते हैं। यह मेरी साइकिल है। वह घर राजीव का है। विशेष, वह तथा वे पुरुषवाचक तथा निश्चयवाचक दोनों सर्वनामों में प्रयोग किए जाते हैं। दोनों में निम्न अंतर है। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम। वह गूँगा है। मेरी पुस्तक वह है। वह घूमने चले गए। वे सब आम के पेड़ हैं। अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति का पता नहीं चलता, उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे पूजा के साथ कोई जा रहा था, देखना वहां कुछ गिरा पड़ा है। किसी की गेंद मेरे बरामदे में पड़ी है। विशेष, इन सर्वनामों में किसी, कोई शब्द प्रयुक्त होता है। कुछ शब्द निर्जीव वस्तुओं के लिए प्रयुक्त होता है। संबंधवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द वाक्य में आए शब्दों का दूसरे से संबंध बताते हैं, उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे जिसे, जिससे, जो, सो आदि। जो तेज दौड़ेगा सो जीतेगा। जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा।
जिसने समय को पहचाना वह सफल हो गया। प्रश्नवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द किसी प्रश्न का बोध कराएं उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कौन, क्या, किसने आदि। कौन शब्द व्यक्ति के लिए और क्या वस्तु के लिए प्रयुक्त होता है। दरवाजे पे कौन खड़ा है? तुम किसे बुला रहे हो? ये गमला किसने गिरा दिया? निजवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम वाक्य के कर्ता के साथ अपनापन बतलाने के लिए प्रयोग किए जाते हैं वे निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैंने खीर स्वयं बनाई है, रीना खुद चली जाएगी, मैं अपने आप कपड़े पहन लूंगा। विशेष। निजवाचक सर्वनाम कर्ता के साथ अपनत्व तो दिखाते हैं, लेकिन यह कर्ता का कार्य नहीं करते। अब आपने जाना, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम शब्द संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोककर भाषा को अधिक प्रभावशाली बनाते हैं। सर्वनाम के प्रयोग से पहले संज्ञा का उल्लेख जरूरी है। सर्वनाम शब्दों के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। प्राणी पुरुष का बोध कराने वाले सर्वनाम शब्द पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। अपने लिए प्रयोग किए जाने वाले सर्वनाम उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। सुनने वाले, श्रोता या पाठक के लिए प्रयोग किए जाने वाले सर्वनाम शब्द मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जिनके बारे में बात की जा रही है उनके लिए प्रयोग किए जाने वाले सर्वनाम शब्द अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जो सर्वनाम शब्द दूर या पास की वस्तुओं या प्राणियों का बोध कराते हैं उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जो सर्वनाम शब्द किसी अनिश्चित वस्तु, प्राणी, व्यक्ति आदि का बोध कराते हैं उन्हें अनिश्चित सर्वनाम कहते हैं। संबंधवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द वाक्य में आए शब्दों का दूसरे से संबंध बताते हैं उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जिसे, जिससे, जो, सो आदि। जो तेज दौड़ेगा सो जीतेगा, जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा। जिसने समय को पहचाना वह सफल हो गया।
जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किसी व्यक्ति या वस्तु के विषय में प्रश्न करने के लिए किया जाता है, उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग वाक्य के दो भागों में प्रयोग किए गए संज्ञा या सर्वनाम में संबंध बताने के लिए किया जाता है, उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। निजवाचक सर्वनाम वे शब्द होते हैं जिनका प्रयोग अपने आप या स्वयं के लिए किया जाता है। अपने से बड़ों के लिए आप, बराबर के लिए और, अपने से छोटे के लिए तुम का प्रयोग होता है। वह और वे निश्चयवाचक और पुरुषवाचक सर्वनाम दोनों के लिए ही प्रयोग होता है। निजवाचक सर्वनाम और मध्यम पुरुष दोनों में आप का प्रयोग होता है। आओ अभ्यास करें। नीचे दिए गए वाक्यों में सर्वनाम शब्द रेखांकित कर उनके भेद लिखिए। निम्नलिखित सर्वनाम शब्दों का स्वरचित वाक्यों में प्रयोग कीजिए। सही विकल्प पर सही लगाइए। सर्वनाम पदों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। निम्न वाक्यों में दिए गए सर्वनाम शब्दों की गलतियां सुधारकर पुनः लिखिए। निम्नलिखित वाक्यों में जहां उचित हो, संज्ञा शब्द के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग कर वाक्य दोबारा लिखिए।